फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत सारे Vegetables के साथ सूजी का नाश्ता। तो बहुत ही स्वादिष्ट और healthy recipe है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, share करें और मेरे Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए बनाते हैं सूजी का ये अलग तरह का नाश्ता। तो इसके लिए मैंने एक कप सूजी ली है। इसे हम थोड़ी सी मोटी सूजी लेनी है, तो इसे कढ़ाई में डालेंगे और अच्छे से इसे भून लेंगे कलर चेंज होने तक। साथ में इसमें हम मिलाएँगे एक छोटा चम्मच Oil. तो Oil में हम सूजी को भून रहे हैं, तो हमें इसे कलर चेंज होने तक, हल्का सा गुलाबी होने तक भून लेना है। तो ये देखिए सूजी हमारी भून के रेडी है, गुलाबी हो चुकी है। तो इसे हम निकाल लेंगे। सूजी भून के रेडी है फ्रेंड्स। अब हम कढ़ाई में डालेंगे दो छोटे चम्मच Oil. Oil गर्म हो जाए तो हम डालेंगे आधा कप के करीब कच्ची मूंगफली। इसे हमें अच्छे से भून लेना है, अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो मूंगफली भी हमारे रेडी है भून के। अब हम इसे भी निकाल लेंगे। तो मूंगफली भून के रेडी है। अब इसी Oil में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच राई। राई थोड़ी चटक जाए तो इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। साथ में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच Chana Dal, एक छोटा चम्मच धुली हुई Urad Dal, एक छोटा चम्मच धुली हुई Moong Dal. साथ में डालेंगे दो तीन बारीक कटी हरी मिर्च और डालेंगे हम थोड़ा सा हींग पाउडर। साथ में हम इसमें मिलाएँगे आठ से दस करी पत्ते के पत्ते, फ्रेश करी पत्ते हैं ये, अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे लंबी और पतली कटी हुई एक प्याज, मीडियम साइज़ की प्याज ली है मैंने। साथ में हम इसमें मिलाएँगे अब गाजर। इसे भी मैंने लंबा और पतला काट लिया है। एक मीडियम साइज़ की गाजर ली थी। तो आप जो भी Vegetables इसमें डालना चाहते हो फ्रेंड्स तो डालिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है बहुत सारी Vegetables के साथ। अब इसमें मैं मिला रही हूँ फ्रोज़न कॉर्न। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर भी मिला सकते हैं। मटर से भी recipe बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, बनती है। अब इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च लंबी और पतली काट के मिला दी है। आप इसकी जगह बीन्स भी मिला सकते हैं, बीन्स भी बहुत अच्छी लगती है इसमें। तो जो भी वेजिटेबल आपको पसंद हो ज़रूर मिलाइए। साथ में मैंने इसमें सब्ज़ी के लायक थोड़ा सा नमक मिला दिया है। अब मैं इसमें मिला रही हूँ एक कप के करीब पत्ता गोभी। इसे भी मैंने लंबा और पतला काट लिया है। अच्छे से मिला लेंगे इसे भी। तो सब्जियों के लिए मैंने थोड़ा सा नमक डाला है, बाकी नमक हम बाद में मिला देंगे। तो ये मैंने डाली है सूजी जो हमने भून के रखी थी एक कप। सूजी डालने के बाद सूजी को इसमें सब्जियों के साथ दो तीन मिनट तक हमें अच्छे से भून लेना है। गैस का फ्लेम हमारा लो रहेगा।
तो ये देखिए सूजी भी हमारी अच्छे से भून गई है सब्जियों के साथ। अब हम आधा कप के करीब डालेंगे इसमें दही। तो जिस कप से सूजी ली थी उसी कप से मैंने आधा कप दही लिया है, वो इसमें मिला देंगे। दही के साथ भी हमें इसे एक दो मिनट तक अच्छे से भून लेना है। तो दही, सूजी और बहुत सारी Vegetables के साथ ये healthy नाश्ता हमारा बन रहा है। तो अच्छे से ये हमने दही मिला दिया है। अब हम इसमें डालेंगे गर्म पानी या बॉइल्ड वाटर। तो एक कप सूजी के लिए दो कप हमने गर्म पानी इसमें मिला दिया है। गर्म पानी से सूजी अच्छे से फूल जाएगी और अच्छे से खिले खिला हमारा नाश्ता बनेगा। तो गर्म पानी डालने के बाद हम अच्छे से इसे चला देंगे, मिला देंगे सारी चीज़ें और फिर इसे कवर करके लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक अब इसे पका लेंगे। दो तीन मिनट बाद देखेंगे तो देखिए अच्छे से खिला खिला नाश्ता हमारा रेडी है। अच्छे से सूजी खिल चुकी है और बहुत सारी Vegetables भी अलग-अलग करके हमें दिख रही है। अब इस स्टेज पर हम थोड़ा सा नमक मिलाएंगे। हमने सिर्फ सब्जियों में नमक मिलाया था, अब ये ऊपर से थोड़ा सा नमक डाल देंगे और साथ में डालेंगे भुनी हुई ये मूंगफली तली हुई, अच्छे से मिला देंगे। बहुत ही healthy और टेस्टी नाश्ता है। आप चाहे तो इसमें बीन्स मिला सकते हैं, मटर, फ्रोज़न मटर और भी चीज़ें आप इसमें, बहुत सारी सब्जियां जो आपको पसंद है इसमें मिला सकते हो। साथ में लास्ट में हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया। तो आप देख सकते हैं जितना ही सुंदर दिख रहा है दिखने में, खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट बनता है ये नाश्ता। तो ये सूजी का खिला खिला नाश्ता रेडी है। बहुत सारी Vegetables हमने इसमें यूज़ की है, तो healthy भी है ये नाश्ता, तो आप ज़रूर बना के देखें। तो फ्रेंड्स नाश्ता रेडी है। अब इसे कवर करके एक दो मिनट के लिए हम रख देंगे, बाद में हम इसे सर्व करेंगे। तो अब देखिए हमने नाश्ते को सर्व कर दिया है। बहुत ही healthy, tasty और बहुत स्वादिष्ट ये नाश्ता रेडी है। तो बहुत सारी Vegetables के साथ ये सूजी का नाश्ता बन के रेडी है। आपको ये recipe कैसे लगी कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताएं। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, share ज़रूर करें और मेरे Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।